नमस्कार स्वागत है आपका फिरसे नई वीडियो में और आज इसे वीडियों बात करेंगे कि जो कोरोना का जो कहर है वो धीरे धीरे बढ़ने लगा है येस आपने बिल्कुल सही सुना नजदिक है कोरोना की चोथी लहर क्योंकि कोरोना की जो तीसरी लहर धीर धीर सांथ हुई थी उसके बाद से अब कोरोना के केस अचानक उसमें चाल होने लगा है अचानक केसिज बढ़ने लगे हैं तो इस बार जो केसिज बढ़ रहे हैं वो तो वेरियम्ट नया बैरियम्ट बना है वो हे डिल्टा क्लाउन वेरियंट ये दौनवएरियंट पूरी दुनिया में बहुत ज्यादा केहर मचाने शुरू कर दिया है और और बहुत ज़्यादा केसिज इसके रिपोर्ट होने रहे हैं अब आसंका जताई जा रही है कि जिस तरह से जो केसिज हमारे नए मामले हमारे सामने आ रहे हैं तो कोरोना की जो चौथी लहर है वो भी जल्दी आ सकती है लेकिन हमें बिल्कुल भी घबराना नहीं है परिसान नहीं हो रहा है क्योंकि हमें जिस तरह से कोरोना की तीसरी लहर और बाकी लहरों से हम निपने हैं उसी तरह से हमें अपना बचाव रखना है और अपने काम भी करते रहने हैं साथ में कोरोना से बचाव भी रखना है ओमिक्रोन का जो सब वेरियंट है ओमिक्रोन बीए डॉ रखा है एसिया और यूरूप के कुछ देशों में जहां पर यह बहुत ज्यादा इसका आतंग फैल चुका है रिपोर्ट के अनुसार एसिया और यूरूप में पिछले एक सब्ताय से डेर करोल से ज्यादा केसिस नए केसिस रिपोर्ट हो चुके हैं जिससे की संभावना है क कोरोना की जो चौथी लहर है बहुत जल्दी हमारे बीच में आ सकती है बिल्टेन में डेल्टा करॉन वेरियंट ने बहुत जादा तबाही मचा रखी है और ये डेल्टा करॉन जो वेरियंट है ओमिक्रोन वेरियंट और डेल्टा वेरियंट के मिलने की वज़े से बना है और यह एक hybrid type का variant है, जो कि इसकी जो खोज हुई थी, वो जनवरी 2022 में इसकी खोज हो गई थी, इस तरह से delta crown variant काफी देशों में फैल रहा है और अपना कहर मचा रहा है, यदि हम इसके लक्षों की बात करें, तो इसमें सबसे पहले आपको सरदर्द की सिकायत महसूस होती है, बहुत तेज बुखार आता है, और बुखार आने के बाद आपको पसीने आ सकते हैं या फिर ठंड आपको लग सकती है, साथ में गले में खरास होना, और लगातार खांसी बनी रहना, और बहुत ज़्यादा थकान का महसूस होना, या उर्जा की कमी का होना, पूरे सरीम में दर्द होना इसके मुखे लक्षण पाए जा रहे हैं और दूसरा जो सब वेरियंट है Omicron BA.2 यदि हम इसके लक्षणों की बात करें क्योंकि इस्टेडी इसमें बताती है साथ मैं Omicron सम वेरियंट के वारे में बताया जा रहा है कि यह जो वेरियंट है नाक को ज़्यादा प्रभावित नहीं करता है इसलिए यदि हम नाक से कोई सेंपिल लेते हैं तो हो सकता है कि उसकी फाल्स रिपोर्ट आए यह पेट को बहुत ज़्यादा प्रभावित कर रहा है और पेट को प्रभावित करने की वज़े से कौन-कौन से लक्षन आते हैं वो भी आपको जानकारी होनी चाहिए इसमें नौजिया टाइप का आपको महसूस हो सकता है कि आपको उल्टी सी महसूस होगी दस तो आपको हो सकते हैं पेट दर्द आपको हो सकता है हर्ट बर्न आपको हो सकता है पेट में सूजन हो सकती है और पाचन सम्मंदी अनेक समस्याएं हो सकती हैं तो ये जो लक्षण ये नए वेरियंट जो Omicron का नए वेरियंट आया है BA.2 तो इसमें ज्यादा तर देखने को मिलने हैं आसमें अन्य लक्षण भी होते हैं जैसे कि बुखार आना, खासी होना, गले में खरास होना, सिर में दर्द बना होना, मास पेसियों में दर्द बने हो कि हम सब जानते हैं कि कोरोना से कैसे बचाव करना है, कैसे इससे लड़ना है, और कैसे अपने आपको बचाते हुए हमें काम करते रहना है, तो कोरोना बचाव के सभी तरीकों को आप लोग फॉलो करते रहेगा और अपना काम भी करते रहेगा, वीडियो खतम करने से पहले आप मेरे बारे में जान लीजिए मैं हूँ आपका अपना फैमिली हेल्थ कंसल्टेंट डॉक्टर एके सिंग और यहां पर बात होती है हेल्थ और फिटनेस की और आपको सही जानकारी और सही सलाय दी जाती है यह वीडियो को यहीं पर समप्त करते हैं मिलते हैं एक नई जय हिंद जय भारत